Hello everyone, welcome to Wings ek Udaan. I am Shahid Khan and Wings ek Udaan में आपका स्वागत है। Dear students, finance account assistant के रिगार्डिंग हमारी जो एमसीक्यू सीरीज़ है वो जारी है एंड हम ऑलरेडी बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं वो कवर कर चुके हैं। इस सीरीज़ में हम जीके पोर्शन को कवर कर रहे हैं जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से। इसी एमसीक्यू सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए एक और वीडियो लेके आया हूँ मैं आपके लिए, जिसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे हमेशा की तरह। एंड हमारे कुछ टॉपिक्स जो हैं वो रिमेनिंग है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि हमारा इकॉनमी जो है वो रिमेनिंग है, एंड हमारा हिस्ट्री रिमेनिंग है, हमारा geography of J and K remaining है। ओके, तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जो रिमेनिंग है, हम इनको कवर करेंगे जल्दी जल्दी। तो चलिए चलते हैं आज के एमसीक्यूज पे एक नया टॉपिक लेके आया हूँ मैं आपके लिए। तो जैसा कि आप स्क्रीन देख पा रहे हैं, history of Jammu and Kashmir. तो J&K की जो हिस्ट्री है ये एक टॉपिक सब टॉपिक है, you know J and UT की, J&K UT के टॉपिक में एक सब टॉपिक है, पहला ही टॉपिक है history of Jammu and Kashmir. तो इसको हम आज देखेंगे, इसका पार्ट ए रहेगा एंड हम एंशिएंट हिस्ट्री से इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। एंड एंशिएंट हिस्ट्री सुन के आप बिल्कुल डरना नहीं, हम बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं उनको ही डिस्कस करेंगे जो बिल्कुल एग्जाम में आ सकती हैं। अदरवाइज एंशिएंट हिस्ट्री को, you know J&K की हिस्ट्री को हाथ लगाना भी you know बहुत डेयरिंग काम है, लेकिन हम वैसे नहीं करेंगे, हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे जो आ सकते हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है हमारा। It is believed that Kashmir valley was a vast mountain lake called as. तो कश्मीर वैली को एक you know ये कहा जाता है कि कश्मीर वैली जो थी एक बहुत बड़ा लेक था पहले, एंड उसके बाद फिर यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से पानी ड्रेन आउट हुआ एंड फिर ये you know Kashmir valley valley बन गई। तो उस लेक को क्या नाम दिया गया था हमें ये बताना है। तो उसका करेक्ट ऑप्शन है option number C, Satisar. Okay, तो कश्मीर वैली का नाम पहले सतीसर था। सतीसर क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लेक था उसको सतीसर आ, नाम दिया गया था, यानी lake of Sati, lake of Sati. Okay, आप ये याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं, यहाँ पे एक सेंट थे जिनका नाम था कश्यप ऋषि। ओके, कश्यप ऋषि। तो ये कहा जाता है कि इनके द्वारा ये पानी जो है यहाँ से ड्रेन आउट किया गया एंड जो बाद में वहाँ पे जगह बच गई उसका नाम कश्मीर पड़ गया। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका जो ऑप्शन था करेक्ट वो ऑप्शन नंबर सी था। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, Hiuen Tsang was a Chinese traveller who visited Kashmir in 631 AD and called it. तो ये एक चाइनीज ट्रैवलर थे, आप जिस तरह से भी इनको प्रोनाउंसिएट करें, तो ये कश्मीर में आए 631 एडी में एंड इन्होंने कश्मीर को क्या नाम दिया हमें ये बताना है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे वो है ऑप्शन नंबर डी जो आप देख पा रहे हैं, काशी मीलो। ओके, तो इन्होंने ये नाम दिया कश्मीर को। ओके, एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो तिब्बतियंस हैं वो कश्मीर को खच्चल कहते हैं। ओके, उन्होंने कश्मीर को खच्चल नाम दिया, जिसका मीनिंग है स्नोई माउंटेन्स। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूँ कि जो दर्द से यानी दर्दिस्तान से जो लोग थे उन्होंने कश्मीर को कहा है, कश्मीर को उन्होंने एक नया नाम दिया, यानी अपनी तरह से एक नाम दिया जिसका नाम खशरात है। तो ये दर्द ने नाम दिया कश्मीर को। एंड खचल मैं आपको बता चुका हूँ जो तिब्बत के लोग थे उन्होंने कश्मीर को ये नाम दिया। एंड कस्पीरिया की अगर बात करें तो ये ग्रीक्स जो हैं उन्होंने कश्मीर को कस्पीरिया बोला। ओके, तो ये सारे नाम जो हैं डिफरेंट रीजन के लोगों ने कश्मीर वैली को दिए हैं, तो ये आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is the oldest text on the history of Kashmir? तो हिस्ट्री ऑफ कश्मीर पे सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट किसको माना जाता है? तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसका करेक्ट ऑप्शन है नीलमत पुराना। ओके, नीलमत पुराना जो है इसको सबसे पुरानी टेक्स्ट कहा जाता है when it comes to ना कश्मीर हिस्ट्री। और कश्मीर हिस्ट्री के बारे में जब हम बात करते हैं तो सबसे you know पुरान पुरानी टेक्स्ट जो है वो नीलमत पुरान को माना जाता है। ये आप याद रखेंगे, it is the earliest text on the history of Kashmir. And इसके साथ मैं आपको बता दूँ इसी में नीलमत पुराना में ही ये कहा जाता है कि Nagas were the first inhabitants of Kashmir. Nagas जो है सबसे पहले इनहेबिटेंट्स थे कश्मीर के, ये भी आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कश्यप ऋषि के रिगार्डिंग जो you know theory हमें मिलती है कश्मीर के रिगार्डिंग वो भी नीलमत पुराना में ही है। ओके, राजतरंगिणी भी एक किताब है, इसको मैं आगे जाके डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, who among the following is considered as the first king of Kashmir? तो फर्स्ट किंग ऑफ कश्मीर किसको माना जाता है, you know Kashmir valley के पहले किंग? तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर बी आप देख पा रहे हैं गोनांदा फर्स्ट। ओके, तो गोनांदा फर्स्ट जो है he is considered as the first king of Kashmir. And ये किसमें कहा गया है? राज तरंगनी जो मैंने आपको बताया ये भी एक किताब है, राज तरंगनी। ओके, तो इसमें कहा गया है जो कल्हना ने लिखी थी। ओके, तो कलहन के द्वारा राजतरंगिणी लिखी गई है एंड इसी में you know Gonanda first को कहा जाता है कि he was the first king in Kashmir, first king of Kashmir. तो ये आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बना, बता दूँ कि जो राजतरंगिणी थी ये लिखी गई 1148 टू 49, ये भी आप याद रखेंगे एडी। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड राजतरंगिणी जो है ना ये संस्कृत में लिखी गई है, संस्कृत, ये भी आप याद रखेंगे। एंड ये वर्सेस में लिखी गई है, यानी ये पोइट्री टाइप में लिखी गई है। ओके, तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास है, dash are considered as the first settlers inhabitants. तो ये इस तरह से है असल में, ओके स्लैश। तो फर्स्ट सेटलर्स या फिर इनहेबिटेंट्स किनको कहा जाता है, तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, नागाज को कहा जाता है। एंड ये नीलमत पुराना में ही है, नीलमत पुराना जो है उसमें ये लिखा गया है, ये बताया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, dash is the only book in ancient Indian literature that may be regarded as as a historical text in true sense. Okay, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि सबसे पहले हमें ट्रेसेस हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के किसमें मिलते हैं, नीलमतपुर में, पुरन में। ओके, यहाँ पे हमें सबसे पहले ट्रेसेस मिलते हैं हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के। लेकिन इसके साथ मैं आपको बता दूं, पहली रिलायबल टेक्स्ट जो है, हिस्टोरिकल टेक्स्ट जो इंडियन लिटरेचर में मानी जाती है, वो है Rajatarangini. Okay, Rajatarangini is you know first historical text in true sense, यानी इसमें एग्जैक्टली you know चीज़ों को एक सिस्टमेटिक तरीके से लिखा गया है। निर्मत पुराना में तो बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं जो you know जिनका कोई एविडेंस वगैरह नहीं है। ओके, एविडेंस वगैरह नहीं है। तो जैसे कि कश्यप ऋषि का जो मैं आपको बता चुका हूँ स्टोरी, वो भी नीलबर पुरन में है, लेकिन उसका कोई you know written source नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन राजतरंगिणी जो है एक पहली सिस्टमेटिक किताब मानी जाती है इंडियन लिटरेचर में, जिस जो जिसमें यानी कश्मीर पे एक पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हमें मिलता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास ऑप्शन नंबर सी था। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Venice of East was built by which of the following ruler in Kashmir? तो कश्मीर में किस रूलर के द्वारा वेनिस ऑफ ईस्ट को एस्टैब्लिश किया गया, बिल्ट किया गया? तो सबसे पहले बात, बात आपको बता दूं, ये एक सिटी है एंड ये क्या है, श्रीनगर। श्रीनगर ही Venice of Venus of East है। Okay, Venus of East and मैं uh, या फिर विनाइस, इसको जिस तरह से आप पढ़ें, वीनस या विनाइस, तो ये श्रीनगर को ही कहा जाता है। एंड किसके द्वारा ये बनाया गया है, बनाई गई है, तो मैं आपको बता दूं अशोका के द्वारा। ओके, अशोका के द्वारा बनाया गया श्रीनगर सिटी को, जिसको वेनिस ऑफ ईस्ट भी कहते हैं। एंड मैं आपको बता दूं अशोका थे मौर्यन एम्पायर के रूलर।
One of the great ruler of Mauryan empire, ये भी आप याद रखेंगे। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि अशोका के टाइम पे ही पहली बार अराउंड 5000 बुद्धिस्ट जो हैं वो कश्मीर आए एंड उन्होंने बुद्धिज़्म को प्रोपोगेट किया यहाँ पे। Okay, this was the first largest mass immigration of Buddhist in Kashmir. Okay, ये आप याद रखेंगे, first largest mass immigration of Buddhist in Kashmir took place during the reign of Ashoka. He was the ruler of Mauryan Empire और Mauryan dynasty. He established Srinagar city that is known as Venice of East और वीनस ऑफ ईस्ट। तो ये आप चीज़ें याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूँ, पांडरथन नाम दिया था श्रीनगर को अशोका ने। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि भाई पांडरथन किसके द्वारा बनाया गया, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, पांडरथन ही श्रीनगर का पहला नाम था, तो ये भी आप याद रखेंगे। एंड मैं आपको बता दूँ, अशोका के द्वारा एक टेंपल भी बिल्ट किया गया, कहाँ पे? विजयेश्वरा में। एंड ये एक शिवा टेंपल था, ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे एंड देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। Third Buddhist council was held in Kashmir during the reign of. तो अब हमें बताना है कि थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल, यहाँ पे कुछ you know Buddhist की कुछ काउंसिल्स हुई, मीटिंग्स एक टाइप की, एंड उसमें से थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कश्मीर में हुई है। यहाँ पे मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये कश्मीर में हुई है, वरना पे हमें बुद्धिज्म के बारे में थोड़ी ना पढ़ना है, लेकिन ये कश्मीर में हुई है इसलिए बताना ज़रूरी है। तो मैं बता दूँ, कनिष्का एक रूलर थे, ओके, कनिष्का एक रूलर थे कुशन डायनेस्टी के, कुशन डायनेस्टी के रूलर थे कनिष्का। एंड इनके द्वारा ही you know इनके ही टाइम पे क्या हुआ, थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कश्मीर में हुई। एंड कहाँ पे हुई? Kundalvan monastery, Kundalvan monastery Harwan में, कुंडलवन मोनेस्ट्री हारवन, जो एक टूरिस्ट साइट भी मैं आपको बता चुका हूँ है, ठीक है। तो यहाँ पे हुई थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल, तो ये आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ, इस काउंसिल को प्रिजाइड किसने किया? वासुमित्रा एक बुद्धिस्ट थे, वासुमित्रा एक व्यक्ति थे, उनके द्वारा इसको प्रिजाइड किया गया, ये भी आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ मैं आपको कनिष्का के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ, वो ये है कि कनिष्का के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया एक टाउन जिसका नाम रखा गया कनिष्कापुरा। ओके, कनिष्कापुरा, कनिष्कापुरा, जिसको आज कानिसपुरा कहा जाता है, ये बारामूला में है। ओके, कानिसपुरा, बारामूला डिग्री कॉलेज अगर आप कभी गए होंगे तो उससे थोड़ा सा आगे ये जगह है कानिसपुरा। ओके, तो उसी को कनिष्कापुरा कहा जाता था और ये कनिष्का के द्वारा ही क्या की गई थी, बिल्ड की गई थी, ये, ये टाउन बनाया गया था, ये आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूं कि कजूला कैडफाइसिस जो थे ना, he was the founder of Kushan dynasty, founder of Kushan dynasty, ये भी आप याद रखेंगे। लेकिन कश्मीर के जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हमारे पास कनिष्का है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who among the following is considered as the most influential king of Karkota dynasty? तो देखिए हम एक एक डायनेस्टी में किसी एक एक या दो दो रूलर्स को ही डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हमें हिस्ट्री, एंशिएंट हिस्ट्री पे पीएचडी नहीं करनी है, हमें एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए, you know from the perspective of SSB. तो यहाँ पे अब कारकोटा डायनेस्टी एक और डायनेस्टी की बात आ गई, तो यहाँ पे बताया गया है कि सबसे एबल रूलर, सबसे इन्फ्लुएंशियल रूलर कौन था कारकोटा डायनेस्टी का। इस पे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं, Lalitaditya Muktapida, he was the most influential ruler of Karkota dynasty. Okay, Karkota dynasty. And इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कारकोटास को नागाज भी कहा जाता है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ललित आदित्य जो थे मुक्तापीडा, इन्होंने रूल किया 699 टू 736। लेकिन मैं आपको बता दूं डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, एंशिएंट हिस्ट्री की डेट याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है। कोई एक डेट ऐसी है जो याद रखनी पड़ती है, बाकी एंशिएंट हिस्ट्री की डेट्स तो खुद हिस्टोरियन को एग्जैक्टली पता नहीं है। ओके, तो एसएसबी कहाँ से लेके आएंगे? तो ऐसे डेट्स के बारे में बिल्कुल परेशान नहीं होना, आप सिर्फ नाम याद रखें। Lalitaditya Muktapida was the most influential ruler of Karkota dynasty. And one more important thing वो ये है कि he was known as he was known as Samudragupta of Kashmir. Samudragupta of Kashmir, तो ये आप याद रखिएगा। समुद्रगुप्ता ऑफ कश्मीर किसको कहते हैं? ललितादित्य मुक्तापीडा जो कि कारकोटा डायनेस्टी के रूलर थे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं ये अपनी कंक्वेस्ट की वजह से ज़्यादा you know famous हैं। इन्होंने बहुत सी जगहों को you know capture किया। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं पंजाब को कैप्चर किया इन्होंने, इन्होंने सिंध को कैप्चर किया, ओके, इन्होंने तिब्बत को कैप्चर किया। तो इनके रूल में ये सारी जगहें जो थी इनके इनके अंडर थी, तो ये आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जहलम रिवर को सबसे पहले क्लियर इन्होंने करवाया। झेलम रिवर, वही रिवर जो वेरीनाग से निकलती है, वही रिवर जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है किसकी, इंडस की, वही रिवर जिसको वितस्ता कहा जाता है, वही रिवर जिसको कश्मीरी में व्यथ कहा जाता है, वही रिवर जिसको हाइडेफिस भी कहा जाता है।
ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि इसको मतलब रिवर्स में सिल्टेशन हो जाती है। ओके, रिवर का जो you know ground होता है उसमें ज़्यादातर मिट्टी जमा होते होते फिर क्या होता है, उसकी वजह से फ्लड्स आ जाते हैं। फिर तो फ्लड्स ना आए इसकी वजह से मुक्तापीडा, ललित मुक्तापीडा ने सबसे पहले रूलर थे जिन्होंने झेलम रिवर को क्लियर करवाया। ओके, तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इससे ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट चीज़ इसके बारे में अगर है तो मैं आपको बता दूं, बिल्कुल है। ललित आदित्य ने क्या किया, इन्होंने परिहासपुरा टाउन बिल्ड किया, परिहासपुरा, ये भी आप याद रखेंगे क्योंकि ये करंट आज भी है कश्मीर में, ये जगह हैं। इन्होंने मार्तंड टेम्पल जो मैंने आपको बताया वो भी इन्होंने ही बिल्ड किया। मार्तंड टेम्पल का कि ये कौन है, लॉर्ड you know Lord Surya को ये डेडिकेटेड है, Lord Surya. Okay, sun temple है ये, सूर्या आपको पता ही है कि सन होता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं इन्होंने एक और टाउन बनाया अपने ही नाम पे, ललितापुर, सॉरी ललितापुर इन्होंने एक टाउन बनाया और इसको आज लथपुर के नाम से आप जानते हैं, ये भी आप याद रखेंगे। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट you know question पे। बाय the way प्रोंटसा एक जगह थी, वे भी इन्होंने बनाई और आज का ये पुंछ है। ओके, प्रोंटसा ही आज का पुंछ है, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इससे ज़्यादा और कोई you know चीज़ नहीं है जो मैं आपको यहाँ पे बताऊँ जो एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास है, who among the following was the was the first you know ruler of Utpala dynasty. Ruler यहाँ पे वर्ड मिसिंग है। तो उत्पला डायनेस्टी भी एक डायनेस्टी थी कश्मीर में, एंड हमें बताना है कि पहले रूलर इसके कौन थे। तो मैं आपको बता दूं अवंती वर्मन जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, Avanti Varman was the first and the most you know influential ruler of Utpala dynasty, ये आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि अवंती वर्मन ने क्या किया। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इनके फादर का नाम सुखा वर्मन था। इससे भी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अवंती वर्मन ने एक you know town को बिल्ड किया जिसका नाम रखा गया Avantipur. Okay sorry Avantipur. Okay Avantipur एक फेमस टाउन है जो आज भी एग्जिस्ट करता है, झेलम रिवर की बैंक पे है ये, ये भी आप याद रखेंगे। तो ये इनके द्वारा बनाया गया। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं जो आज भी एग्जिस्ट कर रहे हैं एंड झेलम रिवर की बैंक पे भी, भी है, एंड अवंती वर्मन जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर थे उत्पला डायनेस्टी के, तो उनके द्वारा बनाया गया है, तो इसलिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। एंड इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे सुया जो आप देख पा रहे हैं ना, ये हिस्ट्री में इनका बहुत इंपॉर्टेंट you know नाम समझा जाता है क्योंकि ये इंजीनियर थे किनके, अवंती वर्मन के इन्होंने फिर से झेलम रिवर को एक बार क्लियर करवाया। तो एक तो ललितादित्य मुक्तापीडा के टाइम पे ये हुआ था एंड उसके बाद ये अवंती वर्मन ने फिर से इसको करवाया, जो you know सोया इनके जो इंजीनियर थे उनके द्वारा, ताकि फ्लड्स ना हो, क्योंकि झेलम रिवर की वजह से फ्लड्स बहुत ज़्यादा होते थे। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लेकिन फिर से मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे एक और बात है जो you know छूट गई थी हमें, तो मैं आपको बता दूँ, अवंती वर्मन के द्वारा एक टेंपल भी बिल्ट किया गया, जिनका, जिसका नाम रखा गया अवंती स्वामिन। अवंती स्वामिन, ये विष्णु टेंपल है, लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है, लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है ये, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है, who among the following brought Kashmir under the rule of Loharas. Okay, तो लोहरा डायनेस्टी एक और डायनेस्टी है, ये भी एक डायनेस्टी है। एंड मैं आपको बता दूँ कि किसके द्वारा लोहरा डायनेस्टी जो है, यानी कि लोहरा डायनेस्टी का रूल कश्मीर में हो गया, कश्मीर में आ गया। तो मैं आपको बता दूँ कि ये ऑप्शन नंबर ए जो आप देख पा रहे हैं दिद्दा, तो असल में इनका पूरा नाम है क्वीन दिद्दा। ओके, क्वीन दिद्दा। तो होता कुछ इस तरह से है कि क्वीन दिद्दा करती हैं, ये आप दूसरा ऑप्शन देख पा रहे हैं, क्षेमा गुप्ता से शादी। ओके, क्षेमा गुप्ता से क्वीन you know दिद्दा करती हैं शादी, एंड उसके साथ क्या होता है, क्षेमा गुप्ता असल में होता है रूलर ऑफ कश्मीर उस टाइम पे। ओके, कश्मीर के रूलर होते हैं क्षेमा गुप्ता। दिद्दा उनसे शादी करती है जो कि बेटी होती है लोहरा डायनेस्टी के एक रूलर की। ओके, तब तक लोहरा डायनेस्टी का रूल नहीं था कश्मीर में, लेकिन दिद्दा ने जब शादी की क्षेमा गुप्ता से, जो कि गुप्ता डायनेस्टी के रूलर थे, लेकिन दिद्दा लोहरा डायनेस्टी के रूलर की लड़की थी, तो उससे वजह से क्या हुआ, बाद में दिद्दा ने अपने ही नेफ्यू को थ्रोन पे बिठा दिया जब क्षेमा गुप्ता मर गए, एंड उसके साथ साथ क्या हुआ, लोहरा डायनेस्टीज का रूल कश्मीर में आ गया। ओके, आप कंफ्यूज नहीं होना, क्षेमा गुप्ता जो है ये गुप्ता डायनेस्टी से थे, दिद्दा जो थी ये लोहरा डायनेस्टी के रूलर की बेटी थी। Okay, she was the daughter of Lohara dynasty king. तो होता क्या है, जब क्षेमा गुप्ता से इसकी शादी हो जाती है, उसके साथ साथ बाद में क्षेमा गुप्ता की डेथ हो जाती है, तो बाद में दिद्दा जो है वो किसको एंथ्रोन कर देती हैं, लोहरा डायनेस्टी, यानी अपने नेफ्यू को जो कि लोहरा डायनेस्टी का होता है उसको कर देती हैं एंथ्रोन कहाँ पे, कश्मीर में। तो वो बन जाता है फिर you know king of Kashmir, लेकिन होता कहाँ से है वो, लोहरा डायनेस्टी से होता है। तो इस वजह से लोहरा डायनेस्टी कश्मीर में आ जाती है। थोड़ा लंबा हो गया लेकिन बताना ज़रूरी था, थोड़ा सा टिपिकल है ये। तो इसकी वजह से इस, यहाँ पे दिद्दा की वजह से लोहरा डायनेस्टी कश्मीर में आ गई। एंड वो कौन नेफ्यू थे जिनको इन्होंने थ्रोन पे बिठा दिया, तो उनका नाम था संग्राम राजा।
संग्राम राजा, तो ये आप याद रखेंगे, he was the nephew of queen Didda, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड मैं आपको बता दूँ लास्ट लोहरा रूलर, रूलर जो थे सॉरी वो थे वंती देवा। वंती देवा जो थे ये लास्ट लोहरा किंग थे कश्मीर में। इसके बाद एक और डायनेस्टी यहाँ पे आ गई। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे एंड देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dash came to Kashmir from Swat and laid the foundation of Muslim rule in Kashmir. तो स्वात से एक व्यक्ति आते हैं और यहाँ पे मुस्लिम रूल की फाउंडेशन कर देते हैं कश्मीर में। तो उनका नाम था हमारे पास ऑप्शन में बी आप देख पा रहे हैं शाहमीर। तो शाहमीर ने ही laid the foundation of Muslim rule in Kashmir. Okay, यहाँ पे दो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगा। पहले मुस्लिम किंग थे Rinchana, first Muslim king, first Muslim king in Kashmir ये थे रिंचना। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन फाउंडेशन किसने रखी मुस्लिम रूल, रूल की कश्मीर में? वो रखी शाहमीर ने। क्योंकि मैं आपको बता दूं रिंचना पहले हिंदू थे, बाद में ये कन्वर्ट हो गए। ओके, रिंचना कन्वर्ट हो गए बाद में। इनको बुलबुल शाह आपको पता है एक फेमस पर्सनालिटी थी, उनके द्वारा इस, इनको कन्वर्ट, उनसे you know प्रभावित होके इन्फ्लुएंस होके ये कन्वर्ट हो गए इस्लाम में एंड बन गए मुस्लिम। एंड इन्होंने नाम क्या रखा? सुल्तान सदरुद्दीन। सदरुद्दीन नाम रखा इन्होंने। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप ये याद रखेंगे। मैंने पूरी किताबें छांट के ये कुछ चीज़ें आपके लिए लेके आया हूँ। सदरुद्दीन इन्होंने नाम रखा एंड पहले किंग बन गए कश्मीर के, पहले मुस्लिम किंग। ओके, ये याद, लेकिन फाउंडेशन शाहमीर ने रखी, तो इसका करेक्ट ऑप्शन ये है। शाहमीर का एक्चुअल नेम था सुल्तान शमसुद्दीन, सुल्तान शमसुद्दीन। ओके, कोई हिस्ट्री का स्टूडेंट होगा तो वो लिंक कर पा रहा होगा। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। By the way Shah you know Rinchan जो थे ये तिब्बत से आए थे, कश्मीर ये तिब्बत से आए थे एंड शाहमीर जो थे स्वात से आए थे, ये साथ ही में आए थे दोनों बंदे। ओके, लेकिन इसका करेक्ट ऑप्शन ये है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारे पास है, who is known as the Aurangzeb of Kashmir. तो औरंगजेब ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है? आप जानते हैं Aurangzeb was, was a Mughal emperor. Okay, and इसके साथ साथ अब कश्मीर का औरंगजेब किसको माना जाता है? तो मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास सुल्तान सिकंदर, जो थर्ड आप देख पा रहे हैं Sultan Sikandar. He is known as you know he is known as the Aurangzeb of Kashmir. And इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इन्होंने क्या किया, खानका मौला मैं आपको बता चुका हूं, बिल्ड किया इन्होंने।
Syed Mir Ali Hamdani you know की you know honour में इन्होंने ये बनाया है, मीर अली हमदानी। तो ये भी आप याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ, शिहाबुद्दीन भी एक you know Muslim ruler थे यहाँ पे। एंड शिहाबुद्दीन को कहा जाता है ललित आदित्य ऑफ कश्मीर। ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। ललित आदित्य ऑफ कश्मीर कहा जाता है किसको? शिहाबुद्दीन को, ये आप याद रखेंगे। एंड रिंचन मैं आपको बता चुका हूँ रिंचन के बारे में। एंड के साथ साथ कुतुबुद्दीन की बात करें हम तो कुतुबुद्दीन जो थे इनके टाइम पे यहाँ पे कौन आए? यहाँ पे सैयद अली, मीर सैयद अली हमदानी जो थे वो इनके टाइम पे यहाँ आए, मीर सैयद अली हमदानी, सैयद अली हमदानी। तो ये आप याद रखेंगे। ओके, एंड चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड सुल्तान सिकंदर के बारे में आ, और कुछ आ, तो नहीं बचता है। चलिए चले हम चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ, इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें तो जो इनके रिगार्डिंग थी। Who founded the town of Shihabuddin Pur? तो शिहाबुद्दीनपुर टाउन जो है ये किसने बिल्ट किया? तो मैं आपको बता दूँ ये बिल्ट किया, यहाँ पे आप ऑप्शन देख पा रहे हैं, कुतुबुद्दीन, सिकंदर, हिंदाल, नन। तो नन ऑफ द ऑप्शन है क्योंकि शिहाबुद्दीन पूरा शिहाबुद्दीन के द्वारा बिल्ट किया गया, शिहाबुद्दीन के द्वारा, सुल्तान शिहाबुद्दीन, जिनको मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ललित आदित्य भी, ललित आदित्य ऑफ कश्मीर कहा जाता है। ओके, एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं ये शिहाबुद्दीन पूरा आज इसको शादीपुर के नाम से जाना जाता है। ओके, ये आप याद रखें। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो करंट में भी ये नाम हैं, ये टाउन एग्जिस्ट करते हैं, ये जगह एग्जिस्ट करती हैं, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये क्वेश्चंस। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास, सॉरी फोर्टीन हमारे पास है, who is known as Akbar of Kashmir. तो अकबर ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है? हमने देख लिया औरंगजेब ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है, ललित आदित्य ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है, समुद्र गुप्ता ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है। एंड हम देखते हैं कि अकबर ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है। तो मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है ऑप्शन नंबर ए, जैनुल आब्दीन जो थे ये सबसे you know important या फिर हम एबल रूलर कह सकते हैं you know इस टाइम पे शाहमीर डायनेस्टी के। एंड यहाँ पे इनको बडशाह भी कहा जाता है, बडशाह के नाम से भी ये फेमस है। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इनको ही अकबर ऑफ कश्मीर कहा जाता है, जैसा कि मैं आपको आंसर मार्क कर चुका हूं। एंड इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इन्होंने जजिया को एबॉलिश किया। ओके, जजिया को इन्होंने एबॉलिश किया कश्मीर में। ये एक टैक्स था जो हिंदूज को देना देना पड़ता था। ओके, ये एक टैक्स था, तो इन्होंने इसको क्या किया, एबॉलिश किया। ये आप ज़रूर याद रखेंगे। एंड इसके साथ साथ एग्रीकल्चर में इनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है।
ओके एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इनके द्वारा कुछ कैनल्स बनाए गए, कुछ वाटर कैनल्स बनाए गए। As I told you agriculture के रिगार्डिंग इनका बहुत ज़्यादा रोल रहा है। तो Pohru canal Zaingir canal Avantipur canal Kakpur canal ये सारे कैनल इनके द्वारा बनाए गए ओके एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इन्होंने एक सिटी बनाई नौशेरा के नाम से ओके नौशेरा के नाम से। एंड इसके साथ साथ इन्होंने जैनपुर टाउन भी बनाया। ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। एक आर्टिफिशियल आइलैंड भी इनके द्वारा बनाया गया। एक आर्टिफिशियल आइलैंड जिसका नाम इन्होंने रखा रूपलंक। एंड अब आप मुझे ये बताएँगे कि ये कहाँ पे है ये आइलैंड, ये किस लेक में है ये आइलैंड, आप मुझे ये बताएँगे। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके आज इतने ही क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, आ, मुस्लिम रूल तक कश्मीर के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे कश्मीर हिस्ट्री के वो हम कर चुके हैं। अब मेडिवल और मॉडर्न रहा है, you know ancient and ये सारा मुस्लिम रूल खत्म हो गया है। Medieval rule and modern rule, उसमें हम कुछ कुछ चीज़ें हमें पढ़नी है, जैसे कि हमारे पास चक डायनेस्टी है, हमें ये पढ़नी है, थोड़ा थोड़ा इसके रिगार्डिंग पढ़ना है। उसके बाद अफगान्स के रिगार्डिंग हमें थोड़ा सा पढ़ना है, फिर उसके रिगार्डिंग बाद सिख के रिगार्डिंग हमें थोड़े से एम सी क्यूज़ करने हैं। एंड इसी तरह फिर हमें डोगराज के रिगार्डिंग थोड़ा अच्छे से देखना है। तो आने वाले दो वीडियोज़ जो होंगे वो हिस्ट्री पे ही होंगे एंड उसमें हम सारी हिस्ट्री को कवर करेंगे। एंड मैं कोशिश कर रहा हूँ जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वही बताऊँ आपको। जिस तरह से फोर्टीन क्वेश्चन में ही मैंने आपको एंशिएंट हिस्ट्री सारी जो है कोशिश की बताने की, लेकिन आप ये जितने भी पॉइंट मैंने आपको बताए हैं ये सारे आप याद रखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बाकी एंशिएंट हिस्ट्री से ज़्यादा प्रोबेबिलिटी नहीं है क्वेश्चन आने की। मैं आपको बता दूँ कि आपका दस टॉपिक्स हैं जीके में अराउंड, एंड उसमें से एक टॉपिक है J and K. J and K भी मेरे ख्याल से छः टॉपिक सब टॉपिक्स हैं। तो देखो दस टॉपिक अगर थर्टी मार्क्स में हम डिवाइड करें तो हर टॉपिक को तीन मार्क्स जो हैं, तीन मार्क्स you know distribute होते हैं। एंड जब एक टॉपिक में ऑलरेडी जे एंड के में तीन मार्क्स हैं तो उसके फिर सब टॉपिक्स छः हैं, तो हो सकता है किसी टॉपिक से क्वेश्चन आए ही ना। ओके, तो आप वो भी देख के चलें, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें फिर भी डिस्कस करनी है तो वो हम कर रहे हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care and see you guys soon. मेरी आज uh, थोड़ी तबीयत सही नहीं है, सो I am trying के जल्दी वीडियो रिकॉर्ड हो जाए। Okay, see you guys tomorrow, take care and पढ़ते रहें।